सब्सक्राइब कीजिए Online Sahayata को और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए हर रोज लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आप lockdown के दौरान Karnataka state में फंसे हुए हो और यदि आप अपने घर जाना चाहते हो तो आप अपने घर जाने के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन अनुमति कैसे ले सकते हैं। तो देखिए, मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वेबसाइट का लिंक दिया है। जैसे ही आप उस वेबसाइट के लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओके, अब इसमें आपको सभी स्टेट के नाम यहाँ पे दिए गए हैं, उनके सामने उनकी वेबसाइट यहाँ पे दी गई है जहाँ पे जाके आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अपने घर जाने के लिए अनुमति ले सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पे आपको Karnataka का नाम भी मिल जाता है। तो यदि आप Karnataka में फंसे हुए हो तो देखिए यहाँ पे Karnataka state का नाम आपको मिल जाएगा, उसके सामने उसकी वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी। तो आपको बस इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओके, अब देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है Karnataka से बाहर जाने के लिए, यानी कि Karnataka से किसी दूसरे स्टेट में जाने के लिए। दूसरा ऑप्शन है कंट्री के लिए, ओके, और जो तीसरा ऑप्शन है वो Karnataka में आने के लिए। तो मान लीजिए आप Karnataka state में फंसे हुए हो और आप अपने घर जाना चाहते हो, यानी कि अपने स्टेट में जाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको ये पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये वाला form ओपन हो जाएगा। ओके, अब ये form आपको कैसे भरना है वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले आपको अपना नाम यहाँ पे भरना होगा। तो आपके आईडी कार्ड में आपका जो नाम है वो सेम नाम आपको यहाँ पे भरना है। ओके, उसके बाद आपको अपने मोबाइल नंबर यहाँ पे लिखने होंगे। जैसे ही आप मोबाइल नंबर लिखोगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी कोड भेजा जाएगा। वो ओटीपी कोड आपको यहाँ पे लिखना है और उसके बाद आपको वैलिडेट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इससे आपका जो मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई कर लिया जाएगा। इसके बाद अगले ऑप्शन में आपको अपना जेंडर बताना होता है। ओके, तो मेल है तो मेल पे क्लिक कीजिए, फीमेल है तो फीमेल पे क्लिक कीजिए। ओके, उसके बाद अगले ऑप्शन में आपको अपनी एज बतानी होती है, अपनी उम्र बतानी होती है, तो आप यहाँ पे अपनी एज लिख दीजिए। उसके बाद अगले ऑप्शन में आपको अपने आधार संख्या, अपने आधार नंबर लिखने होते हैं, तो यहाँ पे आप अपने आधार नंबर लिख दीजिए। उसके बाद अगले ऑप्शन में आपको कैटेगरी बतानी होती है, यानी कि आप स्टूडेंट हैं, टूरिस्ट हैं, वर्कर हैं, जो भी हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यदि इनमें से कोई भी नहीं है तो आपको यहाँ पे अदर का ऑप्शन भी मिल जाता है। ओके, यदि वर्कर हैं तो आपको यहाँ पे वर्कर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस बताना होता है, यानी कि आप bangalore में अभी कहाँ पे हैं वो एड्रेस आपको यहाँ पे बताना होगा। तो यहाँ पे देखिए आपको एड्रेस के लिए तीन लाइन दी गई हैं, जिनमें से आपको पहली दो लाइन में एड्रेस लिखना जरूरी है। ओके, तो आधा एड्रेस आप पहली वाली लाइन में लिख दीजिए और आधा दूसरी वाली में। ओके, तीसरी लाइन में यदि आपका एड्रेस बड़ा है तो आप तीसरी लाइन में भी लिख सकते हैं, यदि बड़ा नहीं है तो आप तीसरी लाइन को खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद कंट्री में आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक इंडिया सेलेक्ट हुआ मिल जाएगा और स्टेट में आपको यहाँ पर Karnataka सेलेक्ट हुआ मिल जाएगा ऑटोमेटिक। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिला बताना होता है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और Karnataka में आप किस जिले में हो वो जिला आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यदि Bangalore में हो तो यहाँ पे Bangalore का ऑप्शन भी दिया गया है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे तालुक यानी कि आपकी तहसील आपको बतानी होती है, तो उसके लिए बस आपको यहाँ पे इस ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ये एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगी। अब इसके अंदर देखिए मैंने जो डिस्ट्रिक्ट है वो Bangalore यहाँ पे सिलेक्ट किया है, तो जो भी आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करोगे वो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक मिल जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट बतानी होती है। ओके, तो यहाँ से आप अपनी सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद जस्ट आपको ओके करना है। जैसे आप ओके करोगे तो जो तालुक है यानी कि जो तहसील है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगी। ओके, इसके बाद जो अगला ऑप्शन है उसमें आपको यहाँ पे पिन कोड भरने होते हैं और अगले ऑप्शन में आपको बताना होता है कि जो प्रेजेंट एड्रेस है यानी कि अभी जिस एड्रेस पे आप हो उस एड्रेस पे आप कितने दिन या फिर कितने महीने से हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको महीने बताने होते हैं यानी कि आप कितने महीनों से इस एड्रेस पे रह रहे हो। ओके, जैसे कि मान लीजिए आप पाँच महीने से हो, छः महीने से या फिर दो महीने से। ओके, तो वो आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आपको वो एड्रेस बताना होता है जहाँ पे आप जाना चाहते हो, यानी कि आप Karnataka से किस एड्रेस पे जाना चाहते हो वो एड्रेस आपको यहाँ पे बताना होता है। तो यहाँ पे भी वही तरीका है, आपको यहाँ पे पहली दो लाइन में अपना एड्रेस लिखना है। तो आधा एड्रेस आप पहली लाइन में लिख दीजिए और आधा एड्रेस आप दूसरी वाली लाइन में लिख दीजिए। यदि बड़ा एड्रेस है तो तीसरी लाइन का भी यूज कर सकते हैं, वरना आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। अब देखिए आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, जिन ऑप्शन के आगे यहाँ पे ये रेड स्टार लगा हुआ है वो ऑप्शन आपको भरने जरूरी है। जिनके आगे रेड स्टार नहीं लगा हुआ है वो आप खाली भी छोड़ सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे पहली जो दो लाइनें हैं इनके आगे स्टार लगा हुआ है, तो ये दोनों लाइनों में हमें एड्रेस भरना जरूरी है। और जो तीसरी लाइन है इसके आगे स्टार नहीं लगा हुआ है तो इसको हम यहाँ पे खाली भी छोड़ सकते हैं। ओके, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है इसके अंदर आपको कंट्री यहाँ पे इंडिया ऑटोमेटिक सेलेक्ट हुई मिल जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट बताना होता है, तो आपको यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपका जो भी स्टेट है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ओके, उसके बाद आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिला बताना होता है, तो आप अपना जिला यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। ओके, उसके बाद अगले ऑप्शन में आपको अपना तालुक यानी कि तहसील बतानी होती है। ओके, तो यहाँ पे आप अपनी तहसील का नाम लिख दीजिए। उसके बाद आपको अपने पिन कोड अगले ऑप्शन में लिख देने हैं। उसके बाद जो अगला ऑप्शन है उसके अंदर आपसे पूछा गया है कि क्या आप अपने परिवार के साथ यात्रा कर रहे हैं। ओके, यदि आप अपने पूरी फैमिली यानी कि अपने पूरी परिवार के साथ यात्रा कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक करना है। यदि आप अकेले हैं, अपने परिवार के साथ नहीं हैं, तो आपको यहाँ पे नहीं पे क्लिक कर देना है। ओके, उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है नीचे आने पे आपसे पूछा जाएगा यात्रा की व्यवस्था, यानी कि आपके पास अपना खुद का अरेंजमेंट है, यानी कि खुद की कोई गाड़ी वगैरह है तो आपको यहाँ पे उसके लिए भी ऑप्शन दिया गया है। यदि आपके पास खुद की कोई गाड़ी नहीं है तो आपको यहाँ पे गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करने के लिए भी एक ऑप्शन दिया गया है। ओके, तो खुद की गाड़ी नहीं है तो आपको यहाँ पे दूसरे वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे एक पहचान पत्र अपना बताना होता है। यदि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, passport, voter ID, Aadhaar card, PAN card. Okay, तो जो भी आपके पास एक आईडी है उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया है। ओके, उसके बाद आपको नीचे वाले ऑप्शन में उस आईडी कार्ड के नंबर लिखने होते हैं। यदि आपके पास आधार कार्ड है तो आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट के चार नंबर यहाँ पे लिखने हैं। ओके, पूरे नंबर नहीं लिखने हैं, सिर्फ लास्ट के चार नंबर लिखने हैं यदि आपके पास आधार कार्ड है तो। ओके, उसके बाद अगले ऑप्शन में आपको क्वारंटाइन की डिटेल्स बतानी होती है। तो यहाँ पे आपसे पहले ऑप्शन में पूछा जाएगा कि क्या आपको सर्दी, खांसी या बुखार या संबंधित लक्षण है या फिर नहीं। ओके, तो यदि आपको कोई सर्दी बुखार वगैरह है, खांसी वगैरह है तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक करना है। यदि आपको ऐसे कोई भी लक्षण नहीं है तो आपको यहाँ पे नहीं पे क्लिक करना है। उसके बाद अगले ऑप्शन में आपसे पूछा जाएगा कि अधिकारियों द्वारा आपको क्वारंटाइन किया गया है या फिर नहीं। ओके, यदि आपको क्वारंटाइन किया गया है तो आप हाँ पे क्लिक कीजिए, यदि नहीं किया गया है तो नहीं पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने पे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे आपको एक वेरिफिकेशन कोड दिया जाएगा। ये verification code same to same आपको यहाँ पे नीचे दिए गए ऑप्शन में लिख देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो form है वो आपको एक बार दिखाया जाएगा और यहाँ पे आपको एक बार अपनी सभी डिटेल चेक कर लेनी है, यानी कि आपने सभी डिटेल सही से भरी है या फिर नहीं, वो आपको एक बार यहाँ पे चेक कर लेनी है। यदि कोई आपको मिस्टेक मिलती है तो आपको यहाँ पे एडिट का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और जो भी मिस्टेक है उसको सही कर लेना है। यदि सब कुछ सही है तो आपको यहाँ पे अटैच एनेक्चर का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपनी आईडी प्रूफ की जो फोटो है वो अपलोड करनी होगी और आपकी एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करनी होगी। ओके, तो आईडी प्रूफ में आपको यहाँ पे आईडी के नाम दिए जाएंगे, तो जिस आईडी की आप फोटो यहाँ पे अपलोड करने वाले हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यदि आपको आधार कार्ड की फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करनी है तो आपको आधार कार्ड को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे चूज फाइल ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो भी आईडी है उसकी फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर देनी है। तो यहाँ पे आप जेपीजी या फिर पीडीएफ फाइल दोनों ही अपलोड कर सकते हैं। यदि आधार कार्ड है तो बेहतर होगा कि आप अपने आधार कार्ड की आगे की फ़ोटो लीजिए और पीछे की फ़ोटो लीजिए। उसके बाद उन दोनों को आप एक पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट कर लीजिए।
उसके बाद उस पीडीएफ फाइल को आप यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। यदि आपके पास पैन कार्ड है तो आप अपने पैन कार्ड की सिर्फ आगे की फ़ोटो लेके भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। ओके, और आपको यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है, चूज फाइल ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्कैन पे क्लिक नहीं करना है। यदि आप डायरेक्ट फ़ोटो को स्कैन करना चाहते हैं तो ही आपको स्कैन ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओके, वरना आपको यहाँ पे क्लिक नहीं करना है। यदि आप अपने मोबाइल या फिर कंप्यूटर से डायरेक्ट फोटो अपलोड कर रहे हैं तो बस आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है और फोटो को अपलोड कर देना है, स्कैन ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है। ओके, उसके बाद आपको अगले ऑप्शन पे क्लिक करना है और फोटोग्राफ ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोबारा से आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है और अपनी फ़ोटो यहाँ पे पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पे अपलोड कर देनी है। आईडी प्रूफ और फोटोग्राफ दोनों अपलोड कर देने के बाद आपको यहाँ पे सेव ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोबारा से आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपकी आईडी प्रूफ और फोटोग्राफ दोनों अपलोड हुई दिखा दी जाएंगी। ओके, इसके बाद बस आपको यहाँ पे सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही आप सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ये एक रिसिप्ट दे दी जाएगी लास्ट में। इस रिसिप्ट को आप चाहें तो यहाँ से प्रिंट भी कर सकते हैं और चाहें तो यहाँ से पीडीएफ फाइल में सेव भी कर सकते हैं। ओके, इसके अलावा देखिए इस रिसिप्ट के अंदर आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर और एप्लीकेशन डेट भी दी जाती है, जिसकी मदद से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं बाद में। स्टेटस कैसे चेक करना है वो भी चलिए मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अब मान लीजिए आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया है, ओके, उसके बाद आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस कैसे चेक करेंगे, तो उसके लिए आपको दोबारा से वेबसाइट पे आना है। इसी वेबसाइट पे अब देखिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है ट्रैक your application status, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर का, दूसरा है मोबाइल नंबर का, यानी कि ओटीपी के लिए। ओके, तो आप दोनों में से किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। पहले वाले ऑप्शन को जब आप सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको अपने एप्लीकेशन नंबर लिखने होंगे। उसके बाद आपने कब अप्लाई किया था वो डेट आप यहाँ पे बतानी होगी, और उसके बाद ये जो नंबर है ये नंबर आपको नीचे दिए गए ऑप्शन में भर देने हैं और सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यदि आप ओटीपी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ से आपको सबसे पहले एक सर्विस सेलेक्ट करनी होगी। ओके, तो यहाँ से आपको Karnataka to अदर स्टेट का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। ओके, क्योंकि हमने इसी के लिए अप्लाई किया था। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर जो आपने form अप्लाई करते समय दिए थे वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे भरने हैं और उसके बाद get ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक कर देने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर आपको वो ओटीपी कोड भरने हैं। उसके बाद ये जो कोड है ये आपको नीचे दिए गए ऑप्शन में लिख देने हैं और उसके बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी बाद में चेक कर सकते हैं। हाँ, बस आपको यहाँ पे एक बात का ध्यान देना है कि जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो आपको दो या तीन दिन के बाद चेक करना है, यानी कि आज ही यदि आपने अप्लाई किया है और आज ही आप चेक करोगे तो आपको नहीं दिखाई देगा। तो आपको एक या दो दिन के लिए वेट करना है, उसके बाद आप चेक कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए घंटे के आइकन को दबाना ना भूलें। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नए टॉपिक पर नए वीडियो के साथ दोबारा से मिलते हैं। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।